जय श्री कृष्णा, मेरी प्यारी सी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे। आज TipsWorld पर मैं लेकर आई हूँ पोहे से बनी एकदम टेस्टी सी रेसिपी। आप इसको breakfast में या शाम की चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बनाने में बहुत आसान और झटपट तैयार होने वाली ये रेसिपी कैसे बनी है, चलिए आपको फटाफट दिखाती हूँ। सबसे पहले एक कप Poha ले लीजिए। इसको छलनी से छानने के बाद आप इसको मिक्सी जार में डालकर पीस लीजिए। हमको इसको बिल्कुल महीन पीस लेना है और अब आप इसको एक बाउल में निकाल लीजिए। अब इसके बाद आप डेढ़ कप ज्वार का आटा ले लीजिए और इसको बिल्कुल बारीक पिसे हुए पोहे में मिला दीजिए। ज्वार का आटा मिलाने से ये बहुत ज़्यादा हेल्दी बनकर तैयार होगी। ज्वार का आटा ठंडा होता है, इसलिए गर्म में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता है। इसलिए आप अब इन दोनों को मिक्स कर लीजिए। इसके बाद आप पौन कप के करीब बेसन ले लीजिए और इन तीनों चीज़ों को मिलाकर एक साथ कर लीजिए। जब ये पूरी तरह से मिल जाएंगी तब आपको डेढ़ कप दही इसमें मिला देना है और इसको मिक्स कर लेना है। अगर आपको दही कम लगता है और ये सही से मिक्स नहीं हो पाता है तब आप इसमें हल्का सा पानी मिला दीजिए। अब ये एकदम स्मूथ सा पेस्ट बनकर तैयार हो जाएगा। एक बात का ध्यान रखिएगा, हमको इस पेस्ट में ना तो बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखना है और ना ही बहुत ज़्यादा पतला रखना है, इसलिए पानी थोड़ा-थोड़ा करके मिलाकर ही चेक कीजिएगा। अब इस पेस्ट में आप स्वाद अनुसार नमक मिला लीजिए, एक चम्मच सब जीरा, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच अदरक हरी मिर्च का पेस्ट इसमें मिला दीजिए। और अब इन सब चीज़ों को आपस में मिक्स कर दीजिए। जब ये पूरी तरह से मिक्स हो जाए तब आप एक स्टीमर में ले लीजिए, उसमें पानी डालकर उसको गैस पर चढ़ा दीजिए और स्टीमर की प्लेट में चारों तरफ तेल लगा लीजिए। जब पानी पूरी तरह से खौल जाए तब पोहे वाले स्पेस में आप एक चम्मच खाने का सोडा या इनो डालकर इसको मिक्स कीजिए और स्टीमर की प्लेट पर इसको पलट दीजिए। आप चाहें तो इसमें हल्की सी ऊपर से लाल मिर्च भी छिड़क सकते हैं, या ऑप्शनल है। अब आप इसको ढककर 20 से 25 मिनट तक पका लीजिए। जब ये पूरी तरह से पक जाए तब चाकू या चम्मच की उल्टी साइड से इसमें लगाकर देखिए, अगर ये उसमें नहीं चिपकता है तो ये हो गया है, वरना इसे थोड़ी देर और पका लीजिए। अब इसको ठंडा होने के बाद जब ये बिल्कुल तरह ठंडा हो जाए तब आप चाहें तो मनपसंद शेप में इसको काट लीजिए। अब एक कढ़ाई ले लीजिए और उसमें 2 चम्मच तेल डालकर गर्म कीजिए। जब तेल गर्म हो जाए तब उसमें आप 1 चम्मच काली सरसों और 8 से 10 पत्ते बारीक कटे हुए करी पत्ते के डाल दीजिए। जब ये करी पत्ता चटक जाएगा तब आप ढोकले के पीस डालकर इनको अच्छे से भून लीजिएगा। ये 2 से 5 मिनट में भून के तैयार हो जाएंगे। अब जब ये तैयार हो गया है तब इसको आप एक प्लेट में निकालकर गर्मा-गर्म सर्व कीजिए। आप इसको हरी तीखी चटनी के साथ या सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं। ऐसे ही आसान और झटपट बनने वाली रेसिपी देखने के लिए आप हमेशा TipsWorld चैनल से जुड़े रहिए। लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। तो चलिए मिलती हूँ कल आप सबसे एक नई और आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। मेरी तरफ से आप सभी लोगों को जय श्री कृष्णा।